हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपको Sahara Refund Portal के बारे में बताने वाला हूं और ये बताने वाला हूं दोस्तों खास करके आप एक से ज़्यादा जो आपके पास Bond है उन्हें आप कैसे ऐड करके apply कर सकते हैं। आपके पास एक है तो आप कर सकते हो, लेकिन आपके पास एक से यदि ज़्यादा है, दो है, तीन है, तो आप उन सबको कैसे ऐड कर सकते हो और अपने फॉर्म को आगे बढ़ा सकते हो। तो आज के वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं कि आप कैसे सहारा के Bond को एक से ज़्यादा Claim कर सकते हो, ऐड करके अपनी apply फॉर्म को बराबर कर सकते हो, आगे भेज सकते हो। तो आज के वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पे विद एकदम प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, आपको ऐड करके दिखाऊंगा। एक मेरा Bond है उसको ऐड करके दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, तो आप देख सकते हैं पहले आपको अपने क्रोम पे आ जाना है और यहाँ पर से आपको इस साइट पे चले जाना है। आप देख सकते हैं S S C N S R की ये वेबसाइट है जिसमें मैं आपको ऐड करके दिखाऊंगा। तो चलिए मैं आपको सब कुछ शुरू से दिखा देता हूँ, यदि आप नहीं हैं तो आप अच्छे से कर सकते हैं। इस साइट पे आने के बाद आपको नीचे जाना है जहाँ से आप इसको लॉगिन कर सकें। तो देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है से Sahara Fund Portal लॉगिन। तो इस पर आपको लॉगिन पे जस्ट क्लिक कर देना है। उसके सामने आपके सामने कुछ इस तरीके से खुल जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर ये केंद्रीय पंजीकरण Sahara Refund Portal है जहाँ से आप इसको apply कर सकते हैं अपने पैसों के लिए। तो यहाँ पर मैं जमा करत लॉगिन पे कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको पहले जमा करत पंजीकरण करना पड़ेगा, उसके बाद जमा करत लॉगिन करना पड़ेगा। कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पर आपको चार शब्द डालने होंगे आधार नंबर के और अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। तो मैं यहाँ डाल देता हूँ। तो यहाँ मैंने डाल दिया। उसके बाद मैं यहाँ पर ओटीपी प्राप्त करे पे क्लिक करता हूँ। आपको हर बार करना है दोस्तों ये, यदि आप एक Bond को जोड़े या दो Bond को जोड़े। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर ओटीपी दर्ज कर देता हूँ, आ गया है। तो देख सकते हैं मैंने ओटीपी डाल दिया। उसके बाद मैं ओटीपी सत्यापित करूँगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से पोर्टल खुल चुका है। और देख सकते हैं कि मैंने 21 तारीख को यहाँ पर लॉगिन कर चुका हूँ। मैं मैं यहाँ पर दो दिन से लगातार इस पर मैं कोशिश कर रहा हूँ, तब जाके मेरा अब यहाँ पर काम हो रहा है। तो यहाँ पर मैं अगला कर देता हूँ। फिर यहाँ पर मेरे को दूसरी प्रोसेस पे आना पड़ा था। तो देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पापा का नाम, यहाँ पर सारी डिटेल्स आ गई है, बैंक नंबर, ईमेल आईडी, सब कुछ। यहाँ पर फिर से मैं अगला करूँगा। ये सब आपको भी करना है दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर आप मुद्दे की बात देखिए कि यहाँ पर एक से ज़्यादा आप Bond को कैसे जोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर स्टेप थ्री है दावा विवरण। यहाँ पर आपको सोसाइटी का नाम जोड़ना होगा, मेंबरशिप, खाता नंबर, रसीद नंबर और बाकी सब यहाँ पर डेट वगैरह पैसे वैसे सब लिखने होंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने पहले से ही अपने दो हैं जो Bond है वहाँ जोड़ रखे हैं। यहाँ पर पैसे भी देख सकते हैं दस हज़ार है और सत्ताईस हज़ार है। पहले से ही मेरे दो Bond यहाँ पर जुड़े हुए हैं। अब मैं यहाँ पर तीसरे को जोड़ने जा रहा हूँ। तो देख सकते हैं पहले आपको यहाँ पर सेलेक्ट सोसाइटी करना है। मेरी सोसाइटी है स्टार मल्टीपर्पज़ कोऑपरेटिव सोसाइटी, इसको मैं सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पर मैं मेंबरशिप नंबर डाल देता हूँ। फिर मैं उसके बाद खाता नंबर डाल देता हूँ। दोस्तों आपको भी सेम वैसा ही करना है जैसा मैं कर रहा हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर रसीद नंबर लिखना होगा जो आपको Bond पे मिल जाएगा।
तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पर यहाँ पर अपना रसीद नंबर भी लिख दिया है। इसके अलावा मैंने ये कब खोला था उसके डेट में लिख देता हूँ। 2017 में मैंने इस Bond को खोला था और पैसे यहाँ पर मैं लिख देता हूँ अपने। सेम टू सेम आपको भी ऐसा ही करना है, बिना किसी गलती के सब कुछ ध्यान से भरिएगा। अब देख सकते हैं यहाँ पर चूज़ फाइल का ऑप्शन आया है, तो इस पर मुझे इसकी फ़ोटो यहाँ पर लगानी होगी और उसका साइज़ यहाँ पर देख सकते हैं 200 केबी से कम होना चाहिए। यहाँ पर आप पीजी, जेपीजी, पीएनजी में किसी में भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, जो मैं अपलोड करके आपको दिखाने वाला हूँ। आपको 10 से यहाँ पर चूज़ फाइल पे यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आप गैलरी में जाएंगे, यहाँ से मैं गैलरी में चला जाता हूँ और यहाँ पर मेरी ये फ़ाइल रेडी है जिसको मैंने कन्वर्ट कर लिया है। यदि आपको कन्वर्ट नहीं करना आता है तो टेंशन की बात नहीं है, आप मुझे कमेंट कर देना, मैं आपको वो भी करके दिखा दूंगा कि कैसे कैसे बड़ी फाइल्स को छोटे में कन्वर्ट किया जाता है, यानी कि एम बीज़ के फाइल को कैसे के बीज़ में कन्वर्ट किया जाता है। अब मेरी यहाँ पर देख सकते हैं सारी डिटेल्स मैंने फिल कर दी है। यहाँ पर आपको लिखा होगा पैसे जमा करने के नीचे कोई आंशिक भुगतान प्राप्त करे, यदि आपको यहाँ से कोई पैसा मिला हुआ है तो आप यहाँ पर टिक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर दूसरा ऑप्शन है कि ऋण लिया हो, यानी कि आपने यहाँ से कोई लोन वगैरह लिया हो तो उसको यहाँ पर टिक कर सकते हैं। मैंने नहीं लिया है तो मैं इसको टिक नहीं करूँगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जावा दावा जोड़े के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। मैंने कर दिया है और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल सही तरीके से मेरा जो तीसरा जो Bond था वो भी यहाँ पर जुड़ सक जुड़ चुका है। यहाँ पर देखिए मैं विथ प्रूफ दिखा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए ये सेकंड नंबर वाला मैंने अभी जोड़ा है। आपको पहले दो दिखाई दे रहे थे लेकिन अब मैंने तीन यहाँ जोड़ दिए हैं बहुत ही आसानी से और बहुत अच्छी तरीके से। इसी तरीके से आप यहाँ पर एक दो तीन कैसे भी जोड़ सकते हैं ऊपर की सारी डिटेल्स भर के सोसाइटी को सेलेक्ट करके। तो यहाँ मैंने तीन जोड़ लिए हैं। अब मैं इसके आगे का प्रोसेस भी आपको दिखा देता हूँ। यदि ये पोर्टल काम करेगा तो मैं आपको आगे की प्रोसेस भी दिखा दूंगा। यहाँ पर आपको अगला पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर एक फॉर्म आ रहा है डाउनलोड के लिए, जिसके बारे में आपने सुना होगा। यहाँ पर मैं इसको फॉर्म डाउनलोड पे क्लिक कर दूँ करूँगा। यहाँ पर ये पूछ रहा है कि मैं अपनी जानकारी को सुनिश्चित करना चाहता हूँ कि नहीं, तो हाँ मेरी सारी जानकारी ठीक है। आपको ये सब चीज़ें ध्यान में रख के भरना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ठीक है पे क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर ये फॉर्म बिल्कुल ही खुल चुका है, मतलब ये पोर्टल काम कर रहा है। अब दोस्तों मैं इसको फिल कर लेता हूँ। मैं इसको मुझे फिल करना होगा। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर सारी जानकारी भरी हुई है, मुझे सिर्फ यहाँ पर एक फ़ोटो लगाना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर पैसे लिखे हुए हैं, मेरे पापा का नाम लिखा हुआ है, डेट लिखा है, सारी जानकारी यहाँ पर बहुत ही बिल्कुल सही आ गई है। मुझे यहाँ पर कुछ करना ही नहीं है, बल्कि यहाँ पर सिर्फ मुझे पापा का नाम साइन करना है और इसको स्कैन करके वापस से और एक फ़ोटो लगाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं और यहाँ पर एक बैंक का नाम लिखना है, तो ये भी मैं लिख दूंगा। अब मैं इसको एडिट करके यहाँ पर डालने वाला हूँ।